हेलो फ्रेंट्स विल्कम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम जिस सब्जेक्ट के अब्जेक्टिव कुश्चन्स पढ़ने वाले हैं वो है हमारा CNC याने Computer Numeric Controller तो जितने भी आपके सब्जेक्ट के important कुश्चन हैं मैं उन कुश्चन्स को आज की इस वीडियो में लेकर आया हूँ लगबग 25 प्लस आज की इस वीडियो में हम कुश्चन करने वाले हैं objective तो वीडियो के इन तक आप जरूर बने रहेगा वीडियो पसंद आय तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो के अंतर में बताना आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करकर आप जरूर बताएगा और वीडियो को अपने दोस्तों को भी ज्यादा से ज्यादा share करिएगा इसकी जो पीडियाप है मैं अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के description box में मिल जाएगी तो वहां से जाकर आप इसकी पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए याद कर लिजे c nc का full form क्या होता है इसका full form लिख लिए computer numeric controller और आपका जो nc होता है उसका full form होता है numeric controller तो आप इन दोनों के full form ज़रूर याद कर लिजेगा अब आपके questions पर आते हैं आपसे question पूछा गया है कि numeric control machine में कितने elements होते हैं तो friends जो आपका NC machine होती है उसमें आपके तीन प्रकार के elements होते हैं अब आपसे पूचले कि वे तीन प्रकार के elements कौन कौन से हैं तो पहला आपका होता है software दूसरा आपका होता है NCU और तीसरा जो आपका होता है वो होता है machine tool NCU का मतलब आपका हो गया numeric control unit तो इसकी भी आप full form जरूर याद रखिएगा आपका question था कि NC machine में कितने element होते हैं आपके तीन element होते हैं आपसे पूचले question की निम्ण में से कौन कौन से जो अव्वेव हैं वो आपके NC machine के हैं तो आपका पहला element software हो जाता है दूसरा हमारा NCU हो जाता है तीसरा हमारा machine tool हो जाता है चलिए next अगले question पर आपके फ्रेंट्स चलते हैं आपका अगला question पूचा गया है कि NC machine की spindle अच को कौन सी अच माना जाता है question आपका एक बार फिर से repeat कर दूँ question आपसे पूचा गया है कि NC machine की जो spindle अच होती है उसको कौन सी अच माना गया है तो जो इसका right answer हो जाएगा friends कि जो NC machine की spindle अच होती है उसको जड़ अच माना जाता है यानि कि NC machine का जो spindle का axis होता है उसको हम z axis मानते हैं तो इसका answer हो जाएगा कि NC machine का जो स्मेंडल अच्छ होता है उसको जिड अच्छ माना जाता है चलिए अगले कोश्चन पर आपके चलते हैं आपका अगला कोश्चन पूचा गया है कि NC सिस्टम में निर्देशांक को दर्साने की कितनी पद्दतिया है कोश्चन एक बार फिर से कि दो पद्दतिया होती है आपसे पूचले कि वे दो पद्दतिया कौन सी है तो पहला आपका होता है एपसलिट निर्देशांक पद्दति और दूसरा होता है incremental निर्देशांक पद्धती तो आपकी NC system के दो पद्धतियां होती है कौन-कौन सी एक तो आपकी absolute निर्देशांक पद्धती होती है दूसरी आपकी incremental निर्देशांक पद्धती होती है चलिए अब आपके next question पर चलते हैं आपका अगला question पूछा गया है कि machine में प्रियुक्त दो या दोशे अधिक slide वे slide की विश्थापित दिशा में एक दूसरे को किस कोण पर dispose करती है यानि कि आपका एक बार मैं question फिर से repeat कर दूँ question है आपका friends की machine में उप्योग होने वाले दो या दोशे अधिक slide को विश्थापित दिशा में एक दूसरे को किस कोण पर dispose करती है तो वो आपकी जो है some code पर dispose करती है आपकी एक slide दूसरे slide को विपरीच दिशाओं में तो इसका answer हो जाएगा some code चलिए next आपका question देख लेते हैं आपका अगला question फ्रेंस पूछा गया है कि NC production system का उप्योग किस प्रकार के production में किया तो जो हमारा NC production system होता है इसका पयोग जो है हम batch production में करते हैं चलिए आपका अगला question देख लेते हैं आपका अगला question फ्रेंस पूचा गया है कि किसके द्वारा part program को पढ़ा जाता है आपके लिए question important है पूचे आप ले आपसे फ्रेंस पूच ले question कि निम्न में से किसके द्वारा part program को पढ़ा जाता है तो इसका आंसर हो जाएगा MCU जो हमारा MCU होता है इसका full form होगा machine control units तो जो हमारा part program होता है वो हमारा machine control unit के द्वारा पढ़ा जाता है इसका full form भी आप जरूर याद कर लिजिए का इसका full form हो जाएगा machine control unit तो आप इसका full form भी जरूर याद रखिए का आपसे पूच ले कि किसके द्वारा part program को पढ़ा जाता है तो वो हमारा MCU होता यानि respondents की MCU के अन्य सभी यूनिटों के मद्य सामंज़ से कौन इस्थापित करता यह अतरिक्त नहीं आपका अन्य होगा यहाँ पर question आप से पूचा गया है कि machine control unit के अन्य सभी यूनिटों के मद्य सामंज़ से को इस्थापित कौन करता है तो वो आपका प्रोसेशर होता है जो MCU के अन्य सभी यूनिटों के मध्य आपके सामंज़स को इस्थापित करता है चलिए next question पर आपके चलते हैं आपसे पूँचा गया है कि binary पद्धती में redx base कितना होता है तो जो आपका binary system होता है उसका जो redx base होता है वो आपका दो होता है आपसे पूँच ले कि फ्रंस की binary system में redx base कितना होता है तो आपका जो होता है दो होता है अब याद कर लिजेगा चलिए next question पर आपके चलते हैं आपका फ्रंस अगला question पूँचा गया है कि lead समय में कमी होने पर किस में कमी आती है यानि कि जो lead time होता है यदि उसमें कमी आ जाए तो किस में कमी आ जाएगी तो वो हमारी लागत मोले में कमी आ जाएगी यदि हमारी lead time में कमी आती है तो आपसे फ्रंस पूँच ले कि आने पर चलिए next आपका question देख लेते हैं आपका अगला question पूचा गया है कि NC machine की दच्छता किस पर depend करती है question important है star लगा लिजेगा इस पर आपसे पूचा गया है कि जो NC machine की efficiency होती है वो किस पर depend करती है तो जो फ्रंस हमारा NC machine होता है पूरा वो हमारा soft wear पर निर्भर करता है कि किस प्रकार कि soft wear का आपका उप्योग किया जा रहा है machine में तो NC machine की जो फ्रंस आपकी दच्छता होती है वो soft wear पर निर्भर करती है आपके चलिए next question देख लेते हैं आपका अगला question पूचा गया है कि NC drill machine किसका अच्छा उदाहरण है आपसे पूच ले कि NC drill machine जो है निम्न में से किसका एक अच्छा उदाहरण है तो वो आपका हो जाएगा PTP यानि कि 0.2.9 को सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है आपके NC drill machine का तो आपका हो जाएगा PTP यानि कि 0.2.9 को सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है NC drill machine का चलिए next question पर आपके चलते हैं आपका अगला question फ्रेंट्स पूचा गया है कि CNC computer कितने मसीनों को control करता है तो जो आपका एक CNC computer होगा वो केवल एक machine को control करेगा तथा data को भी इकठा करने का काम करता है तो जो फ्रेंट्स आपके से पूच ले कि जो हमारी CNC machine होती है यानि कि जो हमारा CNC computer होता है वो कितने मसीनों को control करता है तो वो हमारा एक machine को control करता है तथा साथ में data को भी इकठा करने का कारे करता है हमारा CNC computer तो आप से पूच ले तो आप इसका answer अब आप कर सकते हैं आपको पता हो गया होगा चलिए next देख लेते हैं आपका question आप से पूचा गया है question की DNC machine किस प्रकार की होती है तो जो आपका CNC होता है इसी का एक modern रूप आपका DNC है तो सबसे पहले आप इसका full form जान लीजिए कि जो हमारे DNC machine होती है इसका full form क्या होता है तो फ्रंस जो हमारा DNC machine होता है इसका full form आपका होता है distributed numerical control इसका एक बार फिर से आप full form लिख लीजिएगा जो हमारे DNC machine होती है इसका जो full form होता है वो आपका फ्रंस होता है distributed numerical control हमारे DNC machine की full form होती है जो हमारा DNC machine है वो हमारी CNC machine का modern रूप है और जो हमारी CNC machine होती है इसका full farm होता है computer numeric controller अब आईए अपने question पर आते हैं आपका question है कि DNC machine किस प्रकार की होती है तो जो friends हमारे DNC machine होती है वो कम flexible होती है with compare to CNC machine तो जो हमारा CNC machine होता है वो ज़्यादा flexible होता है क्योंकि उसमें हम क्या कर सकते हैं बार एक से अधिक product को बना सकते हैं DNC में भी बना सकते हैं लेकिन यहाँ पर उसके जो flexibility होती है product को बनाने की यह आपकी कम होती है चलिए next आपका question पर चलते हैं next आपका question फ्रेंस कूचा गया है कि NC में MCU का full form क्या होता यानि कि जो हमारा numeric control में MCU होता है उसका full form क्या होता है तो यहाँ पर आपका MCU का full form होता है machine control unit हमारा unit आपका MCU का full form होता है तो आप इसको याद रखिएगा जैसे आपका CNC हो गया CNC हो गया CNC का एक बार फिर से full form देख लेगे जीए computer numeric controller NC का आपका हो गया numeric controller DNC का आपका हो गया distributed numeric controller आपका DNC का हो गया और आपसे पूच ले MCU का तो यह आपका हो गया machine control unit चलिए next question पर आपके चलते हैं आपका अगला question पूचा गया है आपसे पूच ले कि कौन सा अच्छर MCU को कोई विशेश प्रक्रिया करने के लिए सावधान करता है यानि कि आपसे question इस प्रकार भी पूच सकता है कि intimate में से कौन सा जो अच्छर है वो machine control unit को विशेश प्रकार की क्रिया करने के लिए सावधान करता है तो वो आपका अच्छर होता है capital U अच्छर जो हमारा capital U अच्छर होता है CNC में वो क्या करता है कि MCU को कोई भी विशेश प्रक्रिया करने के लिए पहले उसको सावधान करता है चलिए next question पर आपके चलते हैं आपसे अगला question फ्रिंस पूचा गया है कि CNC मसीन पर किस प्रकार का आउजार post उप्योग में लाया जाता है question आपका फ्रिंस है important है आपसे पूच सकता है कि CNC जो मसीन होती है उस पर किस प्रकार का आउजार post उप्योग में लाया जाता है तो उसका answer जो हो जाएगा फ्रिंस वो होगा आउजार परिवर्तक स्वाचालित का कि जो हमारा आउजार परिवर्तक स्वाचालित होता है उसका जो हम उप्योग करते हैं CNC मसीन पर आउजार पोस्ट के रूप में तो आपसे पूँच ले कि CNC मसीन पर किस प्रकार का आउजार पोस्ट उपयोग में लाया जाता है तो वो हमारा टूर जो होता है वो आउजार परिवर्तक स्वाचालित होता है चलिए नेक्स्ट कोस्टन पर आपके चलते हैं आपका फ्रेंस कोस्टन पूँचा गया है कि CNC मसीनों में प्रोग्राम के लिए किसका प्रियोग किया जाता है कोस्टन पे स्टार लगा लीजेगा आपका इंपोर्टन्ट है आपके लिए पूँच ले आपसे कि निम्न में से CNC मसीनों में प्रोग्राम के लिए किसका उप्योग किया जाता है तो वो आपका है साफ्ट वेयर का तो CNC मसीनों में प्रोग्रामिंग के लिए हम साफ्ट वेयर का प्रोग करते हैं अच्छे से याद रखिएगा आप चलिए next question पे आपके चलते हैं आपसे अगला question पूछा गया है numeric control में प्रोग्राम को बार बार नहीं बदला जा सकता यानि कि जो एक बार आप प्रोग्राम set कर देंगे वो उसी के according आपका numeric control वर्क करेगा बात करें आपके CNC में तो जो हमारा computer numeric controller होता है इसमें हम क्या करते हैं कि प्रोग्राम को बदल सकते हैं क्योंकि इसमें soft wear का प्रियोग किया जाता है तो इसमें दोनों में अंतर तो काफी होते हैं लेकिन ये आपका basic है तो इसमें आपका पता होना चाहिए कि जो हमारा numeric controller है उसमें यदि हम एक बार प्रोग्राम को fit कर दें तो उसको हम change नहीं कर सकते हैं वहीं बात करें आपके CNC में तो CNC में प्रोग्राम को बदला जा सकता है CNC हमारा flexible होता है क्योंकि इसमें soft wear का जो है वो प्रियोग किया जाता है चलिए अब आपके next question पे चलते हैं आपका अगला question है question आपसे पूछा गया है कि DNC मसीन का full form क्या होता है आपको मैंने बता दिया अभी यहाँ पर फ्रेंस थोड़ा समिस्टे कि यह diet नहीं होगा यह आपका होगा distributed numerical control तो इसको आप correct कर लीजेगा जो हमारा फ्रेंस DNC का full form होता है वो होता है distributed numerical control तो इसको आप जरूर याद रखिएगा चलिए next आपके अगले question पर चलते हैं आपका अगला question फ्रेंस आता है कि DNC मसीन में कितने घटक होते हैं तो फ्रेंस हमारा जो DNC मसीन होता है उसमें चार प्रकार के element होते हैं तो आपका यहाँ से question एक बन गया कि जो हमारा DNC मसीन हो इतने घटक होते हैं तो इसका answer हो जाएगा चार घटक होते हैं यादि आपसे पूछ ले कि कौन कौन से घटक होते हैं तो इनके नाम note कर लीजेगा आप पहला आपका होता है central computer दूसरा आपका होता है bulk memory to stored numeric programs तीसरा आपका होता है daily communication line और चौथा आपका होता है machine tool तो जो हमारा dnc machine होता है इसमें चार element होते हैं चार में पहला आपका होता है central computer दूसरा आपका होता है bulk memory to store nc programs तीसरा आपका होता है daily communication line चौथा आपका होता है machine tool तो ये अतने आपके dnc machine के element होते हैं चलिए next आपका question देख लेते हैं आपका अगला question फ्रेंस है कि एक dnc computer से कित control करती है तो जो आपकी फ्रेंस है distributed numerical control machine होती है वो आपका distributed numerical computer होता है उससे हम कितनी machine को control कर सकते हैं तो dnc से फ्रेंस हम लगबग 100 प्लस से अधिक machine को control कर सकते हैं तो जो फ्रेंस हमारे dnc machine होती है जो dnc हमारा computer होता है ये machine से थोड़ा दूर पर होता है इसको wires के द्वारा वहाँ पर दूर से control किया जाता है लेकिन जो हमारा CNC होती है वो हमारी जो machine होती है उसी पर लगी होती है और वहीं से उसको control किया जाता है तो जो हमारा dnc computer होग वो लगभग 100 प्लस मशीनों को कंट्रोल करता है एक हमारा DNC कंप्यूटर तो आपसे पूच ले कि एक DNC कंप्यूटर कितने मशीनों को कंट्रोल करता है तो आपका आंसर हो जाएगा 100 से अधिक मशीने जो होती है उनको कंट्रोल करता है हमारा DNC कंप्यूटर याद कर लीए जो होती है flexible manufacturing system अब आपसे पूछा गया है कि FMS क्या है तो जो आपका friends flexible manufacturing system होता है वो processing station का समू होता है तो आपसे पूछ ले कि nake mein najwięks FMS क्या होता है तो वो आपका हो जाएगा processing station का हमारा समू होता है वही हमारा flexible manufacturing system कहलाता है चलिए next question पर आपके चलते हैं आपका अगला question पूछा गया है कि part programming करने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है question important है जो आपके part की programming करते हैं उन व्यक्तियों को क्या कहा जाता है तो उनको कहते हैं programmer यानि कि जो program बनाए उसको programmer कहते हैं तो आपका question है कि part programming करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं तो उसको हम programmer कहते हैं चलिए next question आपका देख लेते हैं आपका अगला question पूछा गया है कि machine किसकी सहायता से work करती है तो इसका answer हो जाएगा कि जो हमारी machine होती है वो punch tape की सहायता से operation करती है और यानि कारे करती है तो एदि आपसे पूछ ले कि निमन मेंसे किसकी सहायता से machine कारे करती है तो आपका option होगा correct वाला punch tape की सहायता से जो हमारी machine होती है वो operation करती है चलिए next आपका question देख लेते हैं आपका friends अगला question यहाँ पर पूँचा गया है कि किसके द्वारा part program को पढ़ा जाता है तो वो हमारा MCU unit के द्वारा यानि की machine control unit के द्वारा part program को reading किया जाता है तो आपसे पूच लेकि निम्न में से किसके द्वारा part program को पढ़ा जाता है तो वो हमारा हो जाएगा machine control unit के द्वारा part program को हम पढ़ते हैं चलिए next आपका question देख लेते हैं आपका friends अगला question यहाँ पर पूँचा गया है कि एक MCU में कितनी unit होती है important question है star लगा लीजिए आप आपसे पूचा गया है कि एक MCU जानी machine control unit में machine control unit में कितनी unit होती है तो आपकी जो एक MCU होती है उसमें 6 unit होती है पहला आपका friends होता है reader unit दूसरा आपका होता है data buffer तीसरा आपका होता है processor चौथा आपका होता है output channel and activators पांचवां आपका होता है channel तथा transducer तो आपका एक MCU में 6 घटक होते हैं कौन कौन से होते हैं इनका नाम note कर लिजेगा पहला आपका होता है reader unit, data buffer, processor, output channel and accurators, control panel feed channel and transducer तो ये आपके 6 घटक होते हैं एक MCU के चलिए अगला question आपका देख लेते हैं आपका अगला question पूँचा गया है कि binary पद्दती में कितने अंक होते हैं question आपका फ्रेंस important है आपको शायद इसके बारे में पता होगा चलिए एक बार फिर से देख लिए जो हमारा binary system होता है उसमें दो ही अंक होते हैं कौन कौन से होते हैं एक होता है zero और एक होता है आपका one तो जो हमारा binary system होता है उसमें दो अंक होते है एक zero होता है एक one होता है और आप से पूँच ले कि digital computer किन अंकों को समझते हैं तो इसका भी answer हो जाएगा जो digital computer होते हैं वो binary numbers को समझते हैं और आप से पूँच ले कि binary number कितने होते हैं तो दो होते हैं कौन कौन से होते हैं तो एक तो आपका zero होता है और एक तो आपका एक होता है तो यह थे प्रेंट्स आपके question जो अभी complete हो चुके हैं उम्मित करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर आप पहली बार आए हो, तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए, और इसकी जो PDF है फ्रेंस, अपने टेली ग्राम पर तयारी के लिए कुछ कोश्चन मिल जाएं, तो चलिए फ्रेंस, मिलते हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अगले इंपोर्टन कोश्चन के साथ अब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए, स्वस्त रहिए, मिलते हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टेक कियर, बाई बाई, हैव अनाज दे,